हमारे देश के स्वाविमान को, हमारी देश की उस आत्मा को चलनी किया आखे निकाल ली, हाथ और पाउं काट दिये और तीन-तीन गौलियां सीने के अंदर दाक कर हत्या कि शहीद नरेंदर सिंग ने तो शहीद हेमराज की तरह भारत माता के प्रती अपनी कुर्बानी देकर अपना कर्ज निभा दिया पर प्रशन ये है के आज के हुकमरान अपनी जुम्मेवारी कब निभाएंगे कहां गया 56 का सीना और कहां गई पाकिस्तान को दिखाई जाने वाली लाल आख कब निर्णे होगा पाकिस्तान के साथ के वो आए दिन हमारे फौजी जवानों के शवशत विशप्त कर उनकी इस बेबाग तरीके से हत्या ना कर पाएं क्या प्रधान मंत्री जी की आत्मा अंतरात्मा उनको कचोड़ती नहीं क्या सरकार के पास कोई शरम नाम की चीज बची है अब जबाब देना पड़ेगा ऐसा लगता है के सरकार बेइमानों को लेकर ज़्यादा चिंतित है बजाए देश के फौजी जवानों के पाकिस्तान को क्रिकेट बैट तो भेजते हैं पर देश की सेना के लिए बैटिंग कब शुरुआत करेंगे प्रधान मंत्री जी आज हर्याना नहीं पूरे देश के लोग ये जबाब मांग रहे हैं हमारी ये मांग भी है के शहीद नरेंदर सिंग जी के दोनों बेटे जो हैं उनको जल्द से जल्द हर्याना सरकार उनकी योग्यता के मुताबिक रोजगार दे शहीद का दरजा दे और शहीद नरेंदर सिंग के परिवार के साथ जहां पूरा गाउं पूरा इलाका और पूरा प्रदेश और देश खड़ा है वहां उस शहीद की आत्मा को सच्ची श्रधांजली तब मिलेगी जब उन हत्यारों को ढूंड ढूंड कर भारत सजा दिलवा पाएगा जैसा कहा गया ये हम सब का दुर्भाग्य है कि सेनिक शहीद हो रहे हैं शहीद नरेंदर सिंग ने भारत माता की रक्षा करते हुए सरोच कुर्बानी दी शहीद नरेंदर सिंग ने इस बात की परवा नहीं की के 9 घंटे तक पाकिस्तान के की सेना ने उनको करते हैं